संत कबीर से किसी भक्त ने पूछा, पंडित कौन है? कबीर साहब कहते हैं, जो प्रेम को पहचानता है, परिवार के साथ प्रेम रखता है और प्रेम को निभाता है, वो पंडित है। प्रेम को शुरू करना, प्रेम की कहानी प्रारंभ करना आसान है, लेकिन प्रेम को निभाना एक कठिन तपस्या है। प्रेम की कहानी तो प्रेम से शुरू हो जाती है, लेकिन प्रेम की कहानी लंबे जीवन के मार्ग में नए नए मोड़ लेती है। समस्याओं के पथ पर प्रेम की धारा बहते बहते बड़ी मुश्किल से मंजिल को प्राप्त करता है इंसान। इसलिए विचारकों ने कहा है, प्रीति करो तो निर्वाह करो, अनरीत करो अब ही कहना है। बाढ़ी की प्रीति अथाह भई तो दुख और सुख सबई सहना है, दुख और सुख सबई सहना। सीता जी ने राम को पति माना। सीता जी को क्या पता था कि मेरा ऐसा पति है जो अयोध्या छोड़कर बन जाएगा। महाराजा दशरथ, महाराजा जनक दोनों समधी समधी मिलते हैं, प्रेम में डूब जाते हैं। जनक इसलिए खुश हैं कि मेरी बेटी चक्रवर्ती सम्राट के घर की बहू रानी बनकर जा रही है। राजा दशरथ इसलिए प्रसन्न है कि जनकपुर से जानकी जी को लेकर आऊंगा, मेरी अयोध्या में जो भी आनंद कम है वो पूरा परमानंद हो जाएगा। लेकिन कौन अवसर का भयो गयो नारी विश्वास, योग सिद्ध फल समय जिम यति अविद्या नाश। जैसे कोई योगी 80 वर्ष तक तप करे, जप करे, ब्रह्मचर्य से रहे, साधना करे, वैराग्य करे, लेकिन योगी जब लास्ट में 2-4 साल जिंदगी के बच जाए तो वो पथभ्रष्ट हो जाए। फल पाने का वक्त आ गया था, 80 साल तो तप में गुजार दिया, 2-4 साल का समय और बचा था, उसका मन बिगड़ गया, फिर वो कहीं न कहीं मोह में फंस रहा है।
ऐसे कह रहे हैं, योग सिद्ध फल समय जिमि। योग जब योगी का सिद्ध होता है, उस समय जो फल मिलने का वक्त आया है, उस वक्त में योगी का मन डगमगा गया। यति ही अविद्यानाश, उस यति को, उस योगी को, उस साधु को अविद्या ने आकर के विनाश कर डाला, उसकी बुद्धि भ्रष्ट कर दिया, डगमगा गया। बोले वही दशा मेरी हो गई कि पूरी जिंदगी में संघर्ष किया, न जाने कितने राजाओं से लड़ाई लड़ा मैंने, और बड़ी मुश्किल से ये चार पुत्र मिले थे, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न। इनके लिए मुझे रोना भी पड़ा है। जिनके पुत्रों का जन्म नहीं होता है वे कभी कभी बैठकर चुपके चुपके रोते हैं। वो स्त्रियां भी बहुत दुखी होती हैं। मैं मध्य प्रदेश में सिंगरौली जिले में सत्संग कर रहा था, हिरवाह गांव में। शिव शंकर गुप्ता जी मुख्य आयोजक थे। बजरंगी कमेटी सत्संग करवा रही थी। वहां एक सज्जन मिलने आए, पति पत्नी। बोले हम कुछ मांगने आए। हमने कहा मांगो। बोले बेटा नहीं है, दे दो। तो मैंने कहा, देखा उनकी ओर, हमने कहा बहन जी आपको इस जन्म में बेटा तुम्हारे भाग्य में है नहीं। तो वो रोने लगी, माता जी थी। तो उसका पति साइड में बैठा था, घूर कर मुझे देख रहा था कि बड़ा निष्ठुर महात्मा है, सीधे जवाब दे दिया, इधर उधर घुमाया भी नहीं, साफ कर दिया, पूरा बात खत्म कर दी कि है ही नहीं। बोले बहुत दवा करवाया हूं, बहुत ये किया वो किया, साधु संत के पास गया, लास्ट में तुम्हारे पास आए। बोले हमने कहा लास्ट में साफ सुथरा जवाब है, तुम्हारे किस्मत में है नहीं। बोले क्यों नहीं है? तो हमने कहा सपने हूं दान दीन कछु नाही, यही ते पुत्र होएगा नाही। हमने कहा तुमने स्वप्न में भी कभी दान नहीं किया है पूर्व जन्म में। मैंने कहा इस जन्म में दान करती हो? बोले मैं तो रोक देती हूं पति को भी, देना मत किसी को। मैंने कहा पुत्र नहीं हो सकता, जाओ तुम। तो रोने लगी। तो हमने कहा रो मत, रोने से और नुकसान होगा। तो हमने कहा ये तुम्हारा पति है, ये नहीं रो रहा, तुम रो रही हो, तुम्हारे अकेले रोने से थोड़े कुछ होगा, पति को भी तो रोना चाहिए। तो उसने पति को हाथ मारा, धक्का, कि तुम भी रो साथ में।
वो सोचा कि पति पत्नी दोनों रोए तो शायद महात्मा कुछ कर देगा। तो पति को रोवाई आती नहीं थी। पति बोला हमरे रोवाई नहीं आवत है, हम बहुत रो चुके पहले, अब कहां तक रोई। पति रोया नहीं। तो हमने कहा जब तक ये पति रोएगा नहीं तब तक कुछ होएगा भी नहीं। रोने से भी अहंकार गल जाता है, मैल धुल जाता है, इससे भी रास्ता थोड़ा साफ होता है। सब लोग एक
श्री च्यवन ब्रांड के जीवन में जरूरत के वृहद उत्पादों की श्रृंखला के साथ संपूर्ण उत्पाद आटा, पोहा, चाय पत्ती, बिस्किट, रस्क, नमकीन मसाले इत्यादि उत्पादों के साथ साथ आयुर्वेद के बेहतरीन उत्पाद भी, जिसमें कमर दर्द, घुटना दर्द, जोड़ों के दर्द, शुगर, बीपी, मोटापा इत्यादि विभिन्न रोगों की औषधियां भी हैं। इन सारे उत्पादों का अपने जिले में सुपर डिस्ट्रीब्यूटरशिप व तहसील डिस्ट्रीब्यूटरशिप या अपने गांव के स्वदेशी केंद्र के लिए आज ही संपर्क करें 9516264444 पर या 07774599999 पर। श्री च्यवन स्वदेशी केंद्र।
श्री च्यवन आयुर्वेद पिछले 5 वर्षों में लगातार अपनी बेहतरीन औषधियों के द्वारा 1 लाख से अधिक लोग जो दर्द से बेचैन थे, उनका घुटना दर्द, कमर दर्द, जोड़ों के दर्द को ठीक किया है। आगे हमारा यह प्रयास अनवरत जारी है। आप बिना किसी ऑपरेशन के अपना घुटना दर्द, कमर दर्द व जोड़ों के दर्द को आयुर्वेद की सर्वश्रेष्ठ औषधियों के द्वारा ठीक किया जा सके। इसलिए आज ही आप अपने किसी भी प्रकार के घुटने दर्द को ठीक करने के लिए श्री च्यवन आयुर्वेद की औषधियों को अपने घर पर होम डिलीवरी के लिए संपर्क करें। आज ही ऑर्डर करें श्री च्यवन के अचूक औषधियों को। आप हमसे इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं: 7714599999, 7716755555। श्री च्यवन आयुर्वेद।